हेलो दोस्तों मैं सोरम मलिक आप सभी का टोपिक स्टेड़ में सौगत करता हूँ दोस्तों देखे रेलवे ग्रूप D के लिए मैं पहली मैथ की वीडियो अपलोड कर रहा हूँ जिसमें हम देखेंगे पाइपन सिस्टन नल तता टंकी किसे कोश्चन जितने भी बनते हैं आपके सोट्रिक के साथ में देखेंगे तो आप मेरे साथ बने रहे है इस वीडियो में सुरू से लेके लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच सके वीडियो अच्छी लेके तो प्लीज लाइक से जरू करिएगा पलस आपका टाइम एंड वर्क जो चैप्टर है वो भी पूरा इसी ट्रिक पे बेस है तो दोनों चैप्टर आपके कवर हो जाएंगे अगर आप आज इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं ठीक है तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं हैं सबसे पहले को ऑष्षय कोशनमा आपको पता हूंगा बिलुकूल कॉंसेप्ट क्या रहेगा फिर उसमें टाइप में आपको कराता जाऊंगा देखते हैं पहला कोशेण लेता है अप पूछा है कि दोनों को अगर एक साथ खोल दे जाए तो कितना टाइम लगेगा तो सबसे पहले हमें लिख लेंगे जैसे ऐसे 10 minute में बढ़ता है यह लिख लिएक हमने और बी एक स्टैप होगा हर एक patience में आप पाइप और sístland का करें यह ताइम ले लो यहाँ पे कोई भी डिजिट जो आपके मन में आए वो डिजिट रग लो बस LCM में इसलिए बोला है क्योंकि उससे आपका question असान बन जाता है ठीक है आप कोई भी ऐसी डिजिट ले लो जो दोनों से भाग हो जाए completely ठीक है वो ही आपका LCM हो जाएगा और वो आपका है यहाँ पर total capacity यानि कि उस tank में 30 unit पानी आ सकता है और उस 30 unit पानी को A 10 मिनट में बर लेता है और B उसे 15 मिनट में बर लेता है इतनी चीज़ अगर आपकी सौंझ में आ गई तो आपका पूरा question सोल हो चुका है देखे इस 30 पानी को यह 30 liter पानी मानलो 30 unit मानलो इसे 10 मिनट म कितना भरेगा यह 3 unit 1 minute में बरेगा ठीक है अब ऐसे B 1 minute में कितना भरेगा यह 2 भरेगा क्योंकि 30 को 15 से बाग कर देंगे यानि कि B 15 में तो पूरा भर देता है उसे पर 1 minute में 2 unit बरेगा ठीक है यह बिल्कुल simple सा concept है दोनों को add कर लेंगे यानि कि 1 minute में दोनों को अगर खो यूनिट पानी को जो की total capacity है उसे कितनी देर में बर देंगे तो 5 से बाग कर देंगे या आपका 6 मिनट तो ये बिल्कुल सा कोश्चन था जिससे आपका concept किलियर हुआ होगा अगर नहीं हुआ तो अब next question को फिट देखते हैं इसमें आपको किलियर हो जाएगा एक नल किसी पानी की टंकी को 40 मिनट में भर सकता है तता एक दूसरा नल बरी वी टंकी को 60 मिनट में खाली कर सकता है गलती से दूसरे नल को बंद किये बिना पैने नल को खोल दिया खाली टंकी कितने मिनट में बरेगी तो देखे दोस्तो इसमें अब की बार दूसरा क्या point आया कि एक नल तो इसको बढ़ता है एक खाली कर लेता है तो हमें करना बिल्कुल वही concept है A इसको 40 मिनट में भढ़ता है और B इसको 60 मिनट में खाली कर लेता है ठीक है तो जो इसको खाली करता है उसके सामने माइनस का एक निसान लगा लेंगे चीन लगा लेंगे जिससे आपको ध्यान रहे कि ये टंकी खाली करता है ठीक है अब इन दोनों को LCM लेने के LCM आगया आपका 120 ये आपका आगया total unit यानि कि total capacity उस tank के अंदर 120 लिटर मान लो या फिर 120 unit पानी जा सकता है जिसे 120 unit को A तो 40 minute में भरता है यानि कि 1 minute में कितना भरेगा 3 unit 120 को 40 से भाग कर देंगे ऐसे ही B 60 minute में उसके खाली कर देता है ठीक है यानि कि 120 unit पानी को B 60 minute में खाली करता है तो 1 minute में कितना पानी निकालता है 2 unit 120 को 60 से भाग कर देंगे ठीक है तो अब इन इसको माइनस कर लेंगे माइनस वाले को तो इसका मतलब है अगर दोनों को साथ में खोल दिया एक टैंक में एक निकालने वाला है पानी और एक उसमें पानी डालने वाला है अगर इन दोनों को साथ में खोल दिया तो इसका मतलब है एक यूनिट पानी जा रहा है बस एक मिनट में अगर उसके देखे समझने की कोशिस करिए तीन यूनिट पानी जा रहा है और दो निकल रहा है तो इसका मतलब गया कितना उसमें रुकएगा तो एक यूनिटी तो आप पूछा है कि अब कितना टाइम लगेगा तो 120 यूनिट पानी उसमें जाने के लिए एक मिनट में एक यूनिट जा रहा है तो 120 ही मिनट लग जाएंगे ठीक है आसा करता हूँ अब की बार आपकी समझ में आ गया होगा नेक्स कोश्चन और देखते हैं ये भी आपका अच्छा कोश्चन है एक नल किसी पानी की टंकी को 60 मिनट में भर सकता है तता दूसरा नल भरी विए टंकी को 40 मिनट में खाली कर सकता है तो बताओ दोनों एक साथ बरी टंकी खोल देने पर टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी अब की बार ध्यान रखना है पूछा है खाली कितने समय में हो जाएगी ठीक है बरने का नहीं पूछा है तो देखें दोस्तों आपको कुछ नहीं पता है अभी question में जैसे मैंने आपको बता है सबसे पहले क्या करना है A के सामने लिखा यह से इतनी देर में भड़ देता है B के सामने लिखा यह से इतनी देर में उसे खाली कर देता है उसके सामने मैंने बता था माइनस का में एक चिन लगा लेंगे जिससे पता चले कि यह खाली कर देता है ठीक है इतनी चीज हमने अगर कर ली तो यहाँ पर एक चीज तो मैं तो कुश्चन की कैलकूलेशन बहुत कम हो जाएगी ठीक है तो 120 आ गया यानी कि एक टाइम में 60 मिनिट में उसे पूरा बर देता है एक मिनिट में कितना पानी जाता है इसमें 2 यूनिट ठीक है अब उसकी जो टोटल कैपिसिट है अगर उससे हम जितना पानी निकालता है उसे 40 मिनिट में खाली कर देता है तो एक मिनिट में ये 3 यूनिट निकाल देता है तो यहाँ पे निकल जादे रहा है और उसमें पानी कम जा रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि माइनस क एक आगे आनी की उस वो खाली होता जा रहा है जितना वो भगला हुँआ था न reflective उससे कम होता जा रहा है उपर वाले question में क्या था वो एक एक point increase हो रहा था क्यूंकि उसमें जितना पानी जा रहा था उससे कम निकल रहा था पर यहाँ पर उसका opposite हो गया तो हम इसको अगर भाग कर देंगे 120 को एक से तो इसका मतलब हो जाएगा आपका की 120 मिनट यानि की 2 गंटे में वो tank खाली हो जाएगा आसा करता हूँ यह आपकी समझ में आ रहा होगा next question चलते हैं दोस्तों जो आजगी question आपके सारे देखिए बिल्कुल सिंपल से मैं लेके आऊँगो जिससे आपका concept के लिए हो जाएगा कल फिर मैं आपको इसके type ठीक है उसमें time and work के भी और pipe and system के भी दोनों के type लेके आऊँगा जिससे आपको और practice हो सके तो वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है समझ में आरा है lecture आपको पूरा तो वीडियो को like जरू करिएगा ताकि मुझे भी motivation मिले तो देख लेते next question आपका दो नल A में B किसी टंकी को करम 30 मिनट में 40 मिनट में भर सकते हैं एक तीसरा नल C उसे 20 मिनट में खाली कर सकता है तो बताओ टं दालेंगे हम इसके सामने तो इतनी चीज आपने लिख ली तो समय नेक्शी स्टेप क्या होता है इनका ले ले लेना एल्चम कितना आगे 120 यह आगया आपका टोटल यूनिट यानि कि उसमें 120 लिटर या 120 यूनिट पानी उस टैंक के अंदर जा सकता है 120 यूनिट पानी को A तो 30 मिनट में उसके अंदर डाल देता है B उसे 40 मिनट में भर देता है और C उसे 20 मिनट में निकाल देता है तो अगर तीनों को साथ में खोल दे जाए तो उसे कितना टाइम लगेगा भरने में तो हमें सबसे पहले सबकी सेपरेट सेपरेट यूनिट निकाल लेंगे यान unit 120 को 20 से बाग कर देंगे तो ये 6 unit पानी निकाल देता है ठीक है उस tank में से 6 unit पानी बाहर निकाल देता है इसका मतलब क्या हुआ कि उसके अंदर एक unit पानी जा रहा है अगर सारे के सारे pipe को एक साथ खोल जा जाये देख लीजे साथ यूनिट पानी उसके अंदर जाता है और 6 निकल जाता है यानि कि उसके दो अंदर पानी जा रहा है वो सिर्फ एक यूनिट ही पोच पाता है बाकी 6 यूनिट उसमें बाहर निकल जाता है ठीक है तो अब पूछाया कि कितना समय लगेगा उसे बहरने में तो 120 को यानि की टोटल जो उसकी यूनिट है उसको भाग कर देंगे वन से यानि की एक यूनिट उसके अंदर जा रहा है तो इसका मतलब हो जाएगा 120 यानि की दो गंटे उसे भरने में लग जाएगे 120 मिनट लग जाएगे आसा करते हूं यह कोश्चन आपकी सौझ में आओगा नेक्स देखते हैं वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोश्चन आपका दोनल पी तथा क्यूं किसी पानी की टंकी को करम 12 मिनट तथा 15 मिनट में भर सकते हैं दोनों को एक साथ खोला जाता है किन्तु 3 मिनट के बाद पी को बंद कर दिया जाता है टंकी को भरने में क्यूं कितना समय कितनी और मिनट लेगा तो देखी हमें पहला कॉंसेप्ट हमारा क्या रहता है पी 12 मिनट में उसको भर देता है और क्यूं उसे 15 मिनट में भर देता है ठीक है सबसे पहला हमारा काम यहीं तो करते हैं महर बार तो यह किया नेक्स स्टेप रहता है इनका LCM लिया LCM कितना गया इनका 60 ठीक है 60 LCM आगा हम इनकी अलग-अलग unit निकाल लेते है 60 को 12 से बाग करेंगे तो 5 unit और 60 को 15 से बाग करेंगे तो 4 unit इसका मतलब क्या हुआ इसकी जो टैंक की जो capacity है वो 60 unit की है उसे P 12 minute में भर देता है और P 1 minute में कितना भरता है 5 और Q 1 minute में 4 भरता है यहां तक आपके समझ में आ गया एक बार फिर question को पढ़ते हैं Donald P क्यों पानी की टैंकी को 12 minute और 15 minute में भर सकते हैं दोनों एक साथ खोले जाते हैं देखें दोनों को एक साथ खोल दिया था तीन minute के बाद P को बंद कर दिया जाता है तीन minute तक तो दोनों चले ना भै उसमें यहां पे देखने वाली बात क्या है कि हमारे पास दोनों unit आ गई 9 unit दोनों के दोनों पाइप 3 minute तक चले यानि की 9 की गुना 3 में कर देंगे तो 27 unit पानी तो दोनों ने मिलके भर दिया था ठीक है देखें इस चीज में confuse मत हो यह गा 9 unit हमें पता चल गया कि 1 minute में दोनों मिलके 9 unit पानी उसमें पुचाते हैं 3 minute तक दोनों के पाइप खुले रहे उसके tank के अंदर तो इसका मतलब 3 minute में दोनों ने मिलके 27 तो भर दिया बचा कितना 33 ठीक है तो अब P ने P को बंद कर दिया गया है तो बचा कौन क्यूं और बचे हुए को कौन भरेगा क्यूं भरेगा तो क्यूं कितना टाइम लेगा भरने में 33 को भाग कर देंगे 4 से तो 8 सही 1 बटा 4 आपका आंसर आजाएगा ठीक है आशा करता हूँ यह question आपकी समझ में आओगा देखें 3 minute तक तो दोनों खुले रहे न तो हम देखेंगे कि 3 minute में तो दोनों ने जितना पानी उसके अंदर डाल दिया होगा टेंक के वो तो हम उसमें से माइनस कर देंगे टोटल जितना उसके अंदर डालना था तो 60 उसकी capacity है 27 उसमें बर दिया है तो बचा कितना 33 33 को कौन करेगा क्यूं तो क्यूं कितनी देर में कर देगा क्यूं एक मिनट में 4 बरता है तो 33 को कितनी देर में बरेगा आर सही एक बटा 4 तो आशा करता हूं यह पूरी वीडियो आपकी समझ में आयोगी कल की वीडियो जरूर देखेगा क्योंकि कल की वीडियो में मैं लेके आने वाला हूँ कुछ अच्छे से कोशन और जो दोस्त हमारे यूपी पुलीस या फिर कोई सी और जोब से रिलेटर जुड़े हुए तो वो भी लगे रहे हैं अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी है और पहली वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर क्या आप प्रिवियस वीडियो देख सकते हैं कोई सवाल है कोई जवाब है आपका कुछ समझ में नहीं आया तो कोशन नमबर डालके नीचे कमेंड बॉक्स में डाल दीजेगा मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिस करूँगा वीडियो के देखने के लिए बहुत दन्यवाद आपका दिन सूब हो